हेलो दोस्तों, zayka With Tanuja में आपका स्वागत है। आज मैं लेकर आई हूँ आपके लिए वेज थाली में से अपनी एक सब्जी की रेसिपी, जो मैंने आप लोगों के लिए अपना वेज लंच डाला था। उसी थाली में से मैं एक बहुत ही टेस्टी सब्जी की रेसिपी लेकर आई हूँ। घर में बहुत लोग चुकंदर की सब्ज़ी नहीं खाना पसंद करते हैं, लेकिन एक बार आप इस तरीके से बनाओ तो घर में बच्चे बड़े सब ज़रूर खाएंगे। बहुत ही टेस्टी है और बहुत ही आसान है, बहुत कम मसालों से बनाई गई है। सबसे पहले चुकंदर को धो के मैंने इसको छील लिया है। बस आपको चुकंदर जो लेनी है वो ताज़ी लेनी है, बहुत सॉफ्ट वाली नहीं होनी चाहिए, ताज़ी चुकंदर होनी चाहिए। बस उसको लेके आप छील लीजिए। छीलने के बाद हम इसको कद्दूकस करेंगे। और इसमें डालने के लिए मैं ये शिमला मिर्च ली है, मैंने एक शिमला मिर्च लिया है, मतलब आप इस लिए दो चुकंदर के साथ एक शिमला मिर्च, उसको आप ऐसे लंबा लंबा काट लीजिए। आपको जिस शेप में काटनी है उस शेप में काट सकते हैं। मैंने ऐसे लंबी लंबी काटी है। एक प्याज ली है, प्याज को भी आप लंबा लंबा काट लीजिए। और अब मैंने चुकंदर को अपने कद्दूकस के मोटे वाले साइड से, जो जगह मोटी वाली होती है उस जगह से इसको ग्रेट कर लिया। आप अब एक पैन लेंगे, पैन में दो चम्मच ऑयल डालेंगे, आधा चम्मच राई डाली है, आधा चम्मच ही मैंने हरी मिर्च डाली है और थोड़ा सा कड़ी पत्ता डाला है। कड़ी पत्ते का टेस्ट बहुत अच्छा आता है, आप इसलिए इसमें थोड़ा सा कड़ी पत्ता ज़रूर डालिए। और प्याज डाल के बहुत ज़्यादा नहीं भूनना है, बस एक से दो मिनट तक ऐसे ही बस प्याज को चलाइए तेज़ गैस पे। और फिर उसके बाद हम इसके अंदर शिमला मिर्च डाल देंगे। आप देखेंगे सब्जी में बहुत कम मसाले डल रहे हैं, क्योंकि हमें चुकंदर का जो टेस्ट है उसको इन्हेंस करना है, उसका जो स्वाद है वो उसको ही बाहर निकालना है, इसलिए इसमें हम बहुत ज़्यादा मसाले नहीं डालेंगे। शिमला मिर्च डाल के इसको भी बस एक मिनट मैंने पकाया, फिर आधा चम्मच इसमें नमक डाल दिया। नमक आप स्वाद के अनुसार कम या ज़्यादा कर सकते हैं। इसमें कोई हल्दी नहीं डालनी, लाल मिर्च कुछ नहीं डालना, आप इस चीज़ का ध्यान रखिए। अब इसमें मैंने चुकंदर डाल दिया और इसको मिक्स कर दिया है। इसको सबको मिक्स करने के बाद मैं इसको ढक दूंगी एक से दो मिनट के लिए। और ये एक चम्मच मैंने इसमें तिल डाले हैं। तिल का स्वाद बहुत अच्छा आता है। आप चाहो तो इसमें दो चम्मच नारियल भी डाल सकते हो। मेरे घर में बच्चे नहीं खाते इसलिए मैंने इसमें नारियल नहीं डाला है। और सिर्फ दो मिनट के अंदर ये सब्ज़ी बनके तैयार हो जाती है। दो से तीन मिनट बस ढकना होता है और सब्ज़ी बनके तैयार। हमें बहुत ज़्यादा इसे नहीं गलाना है, बस हल्का कच्चापन इसमें रहना चाहिए। जितनी ये थोड़ी कच्ची कच्ची रहेगी सब्ज़ी उतनी ही खाने में अच्छी लगेगी। आप देखिए, देखने में भी कितनी सुंदर लग रही है, हमारी थाली की शोभा बढ़ा रही है ये। आप एक बार ट्राई करिए और कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइए ये रेसिपी आपको कैसी लगी। Okay, bye bye.